नमस्कार निश्वर्णिशन देखरें और मैं आपके साथ रंजन सिंग्ड लगतार जिस तरह के आग लगी है पटना के पुलिस लाइन में बुद्धा कॉलनी जो पुलिस लाइन है वहाँ आग लगी है और जो लोग है वो काफी दहसत में है आपको बता दे कि यहाँ जो पटना के जो पुलिस लाइन है बुद्धा कॉलनी में वहाँ आग लगी हुई है हलाकि खंटो हो चुके है लेकिन अभी तक आग पर काबू नहीं पाया गया है लेकिन दमकल की पुरी टीम है वो लगी हुई है देखिए तस्वीरे जहां तक पॉसिबल है वो हम तस्वीरे काफी जो लोग है वो देहसत में आ गये हैं और देखिए कि किस तरीके से जो यहां का नजारा है वो हम दिखा देखिए कि किस तरीके से जो आग पर काबू पाने की कोशिश है वो की जा रही है घंटे हो गये है लेकिन अभी तक आग पर काबू पाया नहीं गया है क्योंकि जो हवा है वो कहीं न कहीं चल रही है तेज लेकिन दमकल की जो टीम है वो लगतार कोशिस में है कि आग पर काबू पाया जाए या जो तस्वीरे आप देख रहे हैं या बुद्धा कोलनी पुलिस लाइन में जो है वहां आग लगी है यहां काफी धुआ हैं दिश्टरी से द काबू पाया नहीं गया है लेकिन बात कर लेकि जिस तरह से हवा हैं चल रही है हवा चलने के बाब जूद्ध दिस तरह से आग लगतार देखिए कि किस तरीके से जो है वो कोशिश है आग पर काबू पाने की देखिए कि किस तरीके से जो तस्वीरे है वो यहां मौजूद है और लगतार जो काम है आग पर काबू पाने की वो कहीं न कहीं की जा रही है यहां जखिए कि इस तरीके से जो भीड है लोगों का जो हुजुम है वो यहां मौजूद है कैसे आग लगी कुछ पता है क्या यहां जो लोग मौजूद है दो हम उनसे जानकारी लेने की कोशिष करेंगे कैसे आग लगा है कुछ पता या देखिए कि किस लगतार हम संपर्क में आने की कोशिष कर रहे हैं यहां जो लोग मौजूद है कईसे आग लगी है यह तो नहीं जनकाड़ी है पर तो आग लग गए उसके बाद देखें कि यह अग लगा हुआ है यह पुलीस लाइन है पढ़ना का नियू पुलीस लाइन अचानक लोग देखने आ गए आग लगने के बाद काभी भ्यांकर आग लगी हुई थी काफी कोशिश करकर के जद्दो जहद करने के बाद आखिर अंतता आग भूत गई है आप देखी रहे हैं अस्थानिये लोग हैं यहां उनसे हमने कोसिश की बात करने की जो लोग यहां पहले से मौझूद थे उनसे परियास कि हम उनसे बात कर पाएं लेकिन जो लोग हैं फिलाल जो काफी दिर से आये हुए ढisz बच्चे भी यहां मुझूध हैं कभ की से आग लगी कुछा करी है क्या जो लोग देखें और जो यहां लोग मौ वो आग देखने दिख कोशिश कर रहे हैं यहां तमाम लोग मजूद हैं हला कि किसी को यह जानकारी नहीं है कि कैसे आग लगी है लोग काफी देर से यहां है घंटों गए है लगतार परियास किया जा रहा है कि आग पर काभू पाया जाए हलां कि लगतार कोशिश हो bath जूदा घंटों से कए एक घंटे हो गए हैं और एक घंटे से अभी तक फिलाल जो हवा तेज चल रही है उसके कारण आग पर काबू पाना जो है वो मुश्किल है यह जो आग लगी हुई है यह पटना के बुदा कॉलनी जो न्यू प्लिस लाइन है वहां लगी है तस्वीरे देखिए कि किस तरीके से जो है यहां लोग मौजूद है लगातार जो टीम है यहां दमकल की वह काम कर रही है फिलाल लेकिन जिस तरह से बात कर लें कि आग पर लगातार हम लाइब तस्वीरे आपको दिखा रहे है कि किस तरीके से तमाम जो लोग है वो यहां मौजूद है कैसे आग लगी सर मुझे मालूम नहीं मुझे मालूम नहीं हो भी आ रहे है पार के अच्छा बाहर गय थे यह देखिए पुलिस लाइन है लेकिन इनको जानका करल आड़ी नहीं है कि कैसे आग लगी है म copies लगतार आग भढ रहे है कोशिस किया जा रहा है कि आगपर काबु पाया जाए लेकिन जो आग पर काबु पाया नहीं जा पा रहा है और घंटे घंटे होगे है एक नवीर तो लेकित वो भारि मुझा मुसक्कट कर ए SAY लेकिन फ करए हैं Laghataar فसुः है लाइब वह हम दिखाने की को भीच कर bajo से आग लगी है या छेतर नहीं फिरसने बता दें कि पट्ना का गुद्धा कॉल नी को छेतर है यहां वहां आगलगी है कि सतरीके से लोगों का हुजुम है वह यहां उमर पड़ा है जिस तरह से जब आग रगे उसके बाद यहां लोग जो है वो काफिस की संख्या में जो लोग है वो यहां पहुंचे हैं देखें किस तरीके से लगातार यहां भीड हटाने की कोशिश है पुलिस है और दमकल की टीम है वो कहीं न कहीं लगातार देखें कि लगातार जो दमकल की टीम है वो पर्यास कर रही है कि आग पर काबू पाया जा सके लेकिन फिलहाल जो यहां की तस्वीरे है वो बयां कुछ और ही कर रही है देखें लगातार जो तस्वीरे है वो कई यहां पर दुकान थी और वो जल पर राक हो गई है यहां जो मौजूद लोग है वो काफी डर गये पर चाहिए लोगों का कहना है कि जब हम ने आग को देखा तो हम यहां पहुंचे है कब आग लगी पता नहीं कि कई लोगों को यहां पर जो तमाम जो लोग हैं फिलाल उनको जानकारी तक नहीं है कि कैसे आग लगी है यह पुलिस लाइन है और यहां देखे किस तरीके से काफी मुसकत किया गया तब फिलाल जो है आग पर काबू पाने की कोशिश है उसमें थोड़ी बहुत सफलता मिल पा कुछाए तरीके से जो अस्वीरे हम दिखाने की जो परियाश कर रहे है इस पात की जानकारी फिलाल किसी को नहीं है तो देखे लगातार हम लोगों से परियाश कर रहे है लेकिन लोगों को कहना है कि इस बात की जानकारी फिलाल अभी किसी को नहीं है कि आग कैसे लगी है लेकिन आग पर काबू पाने की जो कोशिश है वो लगतार की जा रही है एक घंटे से दमकल की जो टीम है वो यहां मौझूद है कई दुगान पूलीस का सब बहरेक है जो सब रहते हैं लोग पूलीस वाले को छती नहीं है अब कोई सूचना नहीं है लेकिन पूलीस वाले के छती जो समान के और होता है बहुत चारा यूज के समान पूलीस वाले सब साथ रहते तो उसका पूरी तरह से छती हो चुशू पूलीस वाले अ पुलिस कर्मी यहां काफी जादे मातरा में है और बगल में फाइल बिएड़ है इसलिए कि आग पर काबू का पाया जाओ करने ही तो अभी इधर बहुत ज्यादा नुक्सान हो जाता है पूरे मतलब पुलिस लाइन में आग का लपेट कर लेता है इसका चाती समझे कि हाथा हाथ अभी कुछ नहीं हुआ यही बहुत बड़ी अच्छी अच्छा के बात है कि अभी कोई जान माल की कोई चती में लेकिन समान बहुत जादा इसमें खालया है है जुबवाइट जाहा है बहुत ज्यादा पोलिस कर्मी आदा जान하하 करते है रोज मरा की जिंदगी में कोई डूटी निकलल थे कोई खाना हूना बना रहे थे खाना भी बना रहे थे लेकिन अभी तक क्लीस की कोई च्षाथी हुई इसकी जानकादी नहीं तने जान की अभी तक कि ऐसा कोई नहीं है कि जान की कोई पिलिस प्लिस करनी लेकिन समान बहुत मात्रा में बहुत ज्यादा चती हुई जा तो आपने सुना कि हमने लोगों से बाचीत की फिलहाल अभी तक किसी की किसी पोलिस वाले की सुचना नहीं है कि वह अंदर थे लिकिन यह कहा जा रहा है कि अंदर जो पुलीस का बैरक है पुलीस वाले यहां रहते थे और उनके जो रोज मर्रा जिंदगी के जो समान थे वो थे और वो सारे चीज जल कर राख हो गए क्यूंकि यहां से पुलिस कर्मी यहां से डूटी जाते थे और उनका जो रोज मर्रा जिंदगी का जो समान होता था रोज मर्रा जो यूज करते हैं कई लोग खाना यहां पिना पिना आते थे उन तमान लोगों का जो समान है वो पू कोशिश कि कहीं किसी जान की छती नहीं हुए यह अभी तक कोई सूचना नहीं मिल पा रही है लेकिन लगतार जो आग पर काबू पाने की जो कोशिश है वो की जा रही है दमकल की टीम एक घंटे से लगतार प्रयास कर रही है लेकिन फिल्हाल अब 私 न कहीं जो पुलिस कर्मी हाँ रहते थे रोज मर्रा की जिंदगी उनकी के जो समान थी वो यहाँ रहता था तमाम पुलिस वाले हाँ से ड्यूटी करने जाते थे लेकिन फिलहाल जब आग लगी तो उनके सारे जो रोज मर्रा जिंदगी के जो समान थे वो जलकर खाक हो गए लेकिन अभी तक ये सूचना नहीं निकल कर सामने आये कि कुछ लोगों कोई जो पुलिस वाले हैं वो भी घायल है, हलाकि ऐसी अभी तक कोई सूचना है नहीं, लेकिन बात कर ले कि यह जो आग लगा है, इस बात की जानकारी फिलाल अभी किसी के पास नहीं है, कि यह आग पकड़ा कैसे, इतनी भायानक आग फैली कैसे, इस बात की जानकारी यहाँ पर तमाम लोगों से हमने बात करने की कोशिश की लेकिन इस बात की जानकारी की नहीं के पास फिलहाल अभी नहीं मिल पा रही है यहां देखें लगातार जो आग पर काबू पाने की कोशिश है वो लगातार की जा रही है लेकिन फिलहाल अब कही न कहीं जो घंटो मुसकत के बाद फिलहाल थोड़ी बहुत जो आग पर काबू है वो पाया गया है इसे आग लगी हुई थी और अब जिस तरह के से जो टीम लगातार प्रयास कर रही थी कि टीम जो है आप आया जा और लेकिन अब जो है वो आग पर काबू पाया गया देखें लगातार तस्वीरे जो है वो फिलहाल हम आपको दिखा रहे हैं न्यूस फोरनेशन पर लाइब है लोग यहां पहुंच रहे हैं दीरे दीरे लेकिन बात कर ले कि तमाम जो लोग यहां पहुंच रहे हैं कहां से हैं अप क्या से आगलाई कुछ पाता नहीं चला एक बैक देखें कि अटानक कर लाइक कर लेकिन बुतने वाला नहीं था नहीं न था अच्छाती नहीं नहीं होई यह तो बेर रख शाती तो फिल्दना आजनी को बंद कर के गया है उसमें आरम से क्या है नहीं तो बात में पाता चल पुलिस लाइन के लोग थे उन्होंने बताया कि पुलिस वाले की तो छती नहीं हुए लेकिन जो उनकी रोज मर्रा की जिंदगी है कि जो समान थे वो जलकर खाक हो गए कुछ जो आर्म्स होते थे पुलिस वाले के वो भी कहीं न कहीं जलकर खाक हो गई है इस पुलिस में इस रोज मर्रा की जिन्दगी अपना यहीं पुलिस वाले बिजात बिताते थे उनकी सारी जो समान है वो जल कर खाक हो गई है लगतार तस्वीरे देखें कि किस तरीके से फिलाल अभी आग पर काबू कहीं न कहीं पाया गया है थोड़ी बहुत तक हद तक लेकिन जिस तरह से आगे आपको दिखाएं लेकिन देखें या आग जो है वो न्यू पुलिस लाइन बुद्धा कॉल्णी में जो है वहां लगा हुआ है कि देखें कि किस तरीके से जो समान जलकर खाक हुए है टिफिन नजर आ रहा है लगतार जो तस्वीरे है वो जहां तक हो सके हम दिखाना चाहरे हैं दिखा पारे हैं देखें ट्रंक है रखा हुआ बक्सा है काफी छाती हुई है लोगों की जो पुलिस वाले रहते थे उनकी किस तरीके से जो लोग लगतार परियास कर रहे हैं आग पे काबू पाने की लगतार हम तस्वीरे आप तक साजा कर रहे हैं कि जो लोग हैं वो आग पर कोशिस अलो अलो हाँ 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 तस्वीरे खिसना यह कर दो दो द जैसे आदेखंसे वायं आफ तो लिँग przedा साजल आख एर जाल इसनने संकी मोदे हाम है और इस जो इस पार पार प्तिक कर देखंसे हैं जो 파वन स्वीरेत, लेगत, प्षा चे हैं ने जो बेस्ताय तो बीवसरा कर अखनो जसे पर अबखर शाराई कीयान ताराई खाराईन ताराई भारी मुसकत के बाद आग पर फिलाल काबू पाया गया है देखें कि चल कर किस तरीके से पुलीस लाइन का ये बैरक है बुधा कॉल्नी में चल कर खाक हो गया है रोज मर्रा की जिन्दगी की समान यहां पुलीस वाले के थे वो जल कर खाक हो गया है यहां गाड़ियां भी थी वो भी जल कर खाक हो गई यहां जो समान जो हम तस्वीरियों में दिखाना चार है जो दिखा पा रहे हैं फिलाल देखिए कि यहां बक्सा पुलिस वाले का यहां टिफिन और जो रोजमर्णा की जिन्दगी की जो कहले जो समान होती थी वो जलकर खाक हुई है देखिए इस यह जो गैस का जो चुला है वो दिख रहा है तमाम जो लोग यहां रहते थे उनकी जो रोजमर्णा की जिन्दगी की जो समान होती थी वो फिलहाल आज उनका जो समान है वो जलकर खाक हो गया है ग्यास पास पलब ड़गे जो लोग है कैसे पता चला कि आग लगी हुए धादो फटने के आवाज आई जो फोटने की आए तो लोग दोड़े आज पास के जो लोग थे वो यहां दोड़कर पहँंचे और उसके बाद मुसक्कत की गई हलाकी राहत की बात यह है कि बगल में ही अगनी जिसके कारण जल्द से जल्द आग पर काबू पाया गया लेकिन जो तस्वीरे अब कहीं न कहीं अब आग पर काबू पाया गया है कि अगया रही है कि देखिए लगतार जो किस तरीके से मुशक्कत के बाद भारे मुशक्कत के बाद कि अगया है